हेलो बच्चों, तो आज हम देखते हैं Future Indefinite tense. हम पढ़ चुके हैं पीछे भाग में प्रेजेंट tense को पूरा पढ़ लिए हैं, पास्ट tense को पूरा पढ़ लिए हैं, तो आज हम पढ़ेंगे Future Indefinite tense. चलिए देखते हैं future, future indefinite, future indefinite tense. Future indefinite tense देखिए इसकी पहचान क्या है। पहचान है इस tense के वाक्यों के अंत में, इस tense के वाक्यों के अंत में, अंत में गा, गी, गे आदि शब्द आते हैं, आदि शब्द आते हैं, आते हैं और कार्य का होना फ्यूचर में पाया जाता है, फ्यूचर में पाया जाता है, पाया जाता है। ध्यान रखें, इस tense के वाक्यों के अंत में गा, गी, गे आएंगे और इसमें जो कार्य का होना होगा you future tense में पाया जाएगा। इसका आप देखते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस। अफर्मेटिव सेंटेंस कैसे बनेगा? अफर्मेटिव सेंटेंस, इसका रूल है आई और वी के साथ साथ हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब शैल लगाते हैं, शैल लगाते हैं और अन्य सब्जेक्ट के साथ, अन्य सब्जेक्ट्स के साथ विल का प्रयोग करते हैं, विल का प्रयोग, विल का प्रयोग करते हैं और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं, फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं। ये ध्यान रहे। इसमें रूल यही है कि आई अगर कहीं पर आपको सब्जेक्ट में दिखता है आई या वी, तो वहाँ पे आप हेल्पिंग वर्ब क्या लगाएंगे, शैल लगाएंगे, और अन्य कोई भी करता हो तो वहाँ पे क्या लगाएंगे, विल का प्रयोग करेंगे और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही लिखेंगे। ये ध्यान रहे। इसका बनाने का तरीका है, ये रूल लिख लीजिए। बनाने का तरीका क्या है ये देखते हैं। और इस tense का पहचान हो गया है कि क्या आएगा लास्ट में, गा गी गे। तो पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, प्लस क्या लिखेंगे, विल या शैल में से कोई एक ही लिखना है, plus verb first form plus object, यही लिखना है आपको। सब्जेक्ट विल या shall plus verb first form plus object. Example देखते हैं, जैसे मैं कल पढ़ूंगा, मैं कल पढ़ूंगा, तो यहाँ पे गा आया लास्ट में आपको दिख रहा है। और हम बताएं सबसे पहले सब्जेक्ट लिखिए, सब्जेक्ट कौन है? आई। आई के साथ क्या लगेगा? शैल। आई शैल, काम क्या कर रहा है? पढ़ने की अंग्रेजी आई शैल रीड। मैं पढ़ूंगा कब? कल। कल कौन सा है? मैं कल पढ़ूंगा यानी आने वाला कल है, तो क्या लगाएंगे? टुमारो, टुमारो, मैं कल पढ़ूंगा। और दूसरा एग्जाम्पल, वे अपने घर से आएंगे, आएंगे, वे अपने घर से आएंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है? वे, वे की अंग्रेजी दे, दे के साथ क्या लगेगा? विल। आपको बताएं आई और वी के साथ केवल क्या लगेगा? शैल, अन्य के साथ will. They will come, will या शैल में से कोई एक, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आने की अंग्रेजी कम। कम कहाँ? अपने घर से, फ्रॉम। कोई जब एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाता है तो वहाँ पे से के लिए हम फॉर्म लगाते हैं। They will come from their home, their homes. वे अपने घर से कल आएंगे, कल नहीं सॉरी, वे अपने घर से आएंगे। और एग्जाम्पल देखते हैं, लड़कियां कुछ, लड़कियां कुछ खिलौने खरीदेंगी, खरीदेंगी। लास्ट में गी आया, गा गी गे, ये आपका Future Indefinite tense का पहचान है। और इसमें देखिए आप सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कौन है? लड़कियां, लड़कियों की अंग्रेजी गर्ल्स, गर्ल्स, इनके साथ क्या लगेगा? Will. I we, only one I we के साथ शैल। गर्ल्स विल, काम क्या करेंगी? खरीदने की अंग्रेजी buy, first form girls will buy, लड़कियां खरीदेंगी क्या चीज़? कुछ खिलौने, some toys. Girls will buy some toys, लड़कियां कुछ खिलौने खरीदेंगी। हम एक पत्र लिखेंगे, लिखेंगे तो हो जाएगा वी, वी के साथ क्या लगेगा? शैल। आपको बताएं we shall, काम क्या करेंगे? लिखेंगे, लिखने की अंग्रेजी राइट, we shall write, क्या चीज़? एक पत्र, a letter. We shall write a letter, हम एक पत्र लिखेंगे। ये आपका क्या है? अफर्मेटिव। अब देखते हैं निगेटिव सेंटेंस कैसे बनेगा। निगेटिव का रूल ही है कि निगेटिव सेंटेंस, निगेटिव सेंटेंस का रूल है विल या शैल के बाद, शैल के बाद नॉट लगाते हैं और सब नियम वही रहता है, और सब नियम वही रहता है, यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नियम वही रहता है, वही रहता है। अफर्मेटिव का सब नियम वही रहेगा, केवल चेंजिंग क्या है, विल या शैल के बाद क्या लगा देना है, नॉट लगा देना है। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, उसके पिता, उसके पिता कल आगरा नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे। लास्ट में ये शब्द आया, बीच में नहीं आया, निगेटिव सेंटेंस है, या याद रहे तो हो जाएगा। उसके पिता सब्जेक्ट है तो हो जाएगा his father, his father subject हो गया। हाँ, बनाने का थोड़ा तरीका देख लेते हैं। सब्जेक्ट प्लस विल या शैल प्लस नॉट लिख लेंगे, फिर verb first form, first form plus object, ध्यान रहे। तो यहाँ पे आपका हो गया सब्जेक्ट हिज फादर हो जाएगा, इनके साथ क्या लगेगा, विल नॉट. काम क्या करेंगे, जाने की अंग्रेजी गो, कहाँ, गो टू आगरा, कब, कल, यानी आने वाला कल, तो हो जाएगा टुमारो। उसके पिता कल आगरा नहीं जाएंगे, his father will not go to Agra tomorrow. वह पतंग नहीं उड़ाएगा, वह पतंग नहीं उड़ाएगा। लास्ट में गा आया, बीच में नहीं आया, निगेटिव सेंटेंस, सबसे पहले सब्जेक्ट, वह की अंग्रेजी ही, ही के साथ क्या लगेगा, विल, ही विल, फिर हम क्या लगाएंगे, नॉट, ही विल नॉट. काम क्या है, fly, he will not fly, क्या चीज़, काइट, वह पतंग नहीं उड़ाएगा, he will not fly kite. अगला, उसकी माँ, उसकी माँ हमारी सहायता नहीं करेंगी, नहीं करेंगी, तो क्या हो जाएगा, लास्ट में गी आया, बीच में नहीं शब्द आया है, निगेटिव सेंटेंस है, सबसे पहले सब्जेक्ट उसकी माँ हो जाएगा हिज मदर, हिज मदर, क्या लगेगा इनके साथ, विल, विल के बाद क्या आएगा, not, his mother will not. काम क्या कर रही है, हेल्प, हेल्प मीन्स मदद करना, हेल्प मीन्स मदद करना हमारी, his mother will not help us, ठीक है। इस तरह आपका यह निगेटिव सेंटेंस बनेगा। और वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए अपने मित्रों में, और नए आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए। थैंक यू बच्चों।